नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ मोहम्मद ताहिर खान। देश भर में लोकसभा चुनाव जारी है। अंतिम फेज के लिए 1 जून को वोटिंग होना है। वहीं मध्य प्रदेश में 4 चरणों में चुनाव संपन्न हो चुके हैं। चारों चरणों में चुनाव संपन्न होने के बाद भारतीय जनता पार्टी हार जीत का अनुमान लगाने में जुटी हुई है। बीजेपी ने बूथ प्रभारियों के साथ मंथन किया, जो मंथन अब पूरा हो गया है। बीजेपी ने 64,000 से अधिक बूथों के प्रभारियों को अलग अलग चरण में मंथन कर 80% बूथ जीतने का दावा किया है। बीजेपी का कहना है कि जो विश्लेषण और आकलन हमने किया है उसमें भारतीय जनता पार्टी मध्य प्रदेश के 80% बूथों पर विजय हासिल कर रही है। वहीं बीजेपी के इस दावे पर कांग्रेस ने भी हमला बोला। उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी को सब कुछ पहले से ही पता होता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां 400 पार का नारा दे रहे हैं, तो वहीं बीजेपी का एमपी संगठन 80% बूथों को जीतने का दावा कर रहा है। उन्होंने कहा है कि जब पहले से ही सब कुछ पता है तो फिर चुनाव कराने की ज़रूरत क्या है। क्या कुछ और आरोप प्रत्यारोप भी इसमें देखने को मिला, क्या कहा, आप भी सुनिए हमारी इस रिपोर्ट में।
देखिए, बीजेपी के अंदर तो अब ब्रह्मा पैदा हो गए, ब्रह्मा जी की तरह वो बातें करने लग गए हैं। मोदी जी को पहले से ही पता है कि 400 सीटें आ रही हैं तो चुनाव कराने की ज़रूरत क्या है। बीजेपी को पता है कि 99% बूथों पे उनकी जीत हो गई है तो चुनाव कराने की ज़रूरत क्या है। जब सब चीज़ तुम्हें पहले से ही पता है, पहले से ही सब सेटिंग है, तो ये चुनाव का ही नौटंकी काहे के लिए कर रहे हो? ये जो ज्योतिषी और जो है आकाशवाणियाँ करने वाले लोग, ये केवल भारतीय जनता पार्टी में पैदा होते हैं। ये साधारण मनुष्य थोड़ी है, ये सब अंतरिक्ष से आए हुए लोग।
देखिए, ये डेटा आपके पास, मेरे पास तो नहीं आया अधिकृत जानकारी, लेकिन हाँ, हमारे यहाँ पर जो 42 लाख से ज़्यादा कार्यकर्ता है ना, जो त्रिदेव हमने बनाए हुए थे, बूथ विजय, बूथ संरचना जो की गई थी, माननीय प्रदेश अध्यक्ष BD Sharma ji का जो संकल्प रहा है, जो पुरुषार्थ और पराक्रम परिश्रम माननीय हितानंद शर्मा जी ने किया, हमारे संगठन महामंत्री हैं, जो पुरुषार्थ डाला है, निसंदेह हम उसके बल पे कहते हैं कि कांग्रेस तो स्वयं ही कहती है कि भाषण में जी हीरो और बूथ पे जीरो, तो कांग्रेस बूथ पे जीरो हो चुकी है। और हमने हर बूथ पर त्रिदेव की संरचना की हुई है और आधे पेज के भी पन्ना प्रमुख बनाए हुए हैं और वो सब लोग जा जा के लाभार्थियों से राम राम किए, प्रणाम किया है और वहाँ जो बूथ पर रहने वाली जनता को से आशीर्वाद प्राप्त किया है, मोदी जी का प्रणाम भेजा है और जो अधिक से 370 से अधिक योजनाओं का लाभ दिया है और धारा 370 भी हटाई है, उसके कारण से मैं दावे से कह सकता हूँ कि हर बूथ पर इस बार भाजपा की विजय हो रही है, प्रचंड विजय हो रही है। और जो 2019 में जो बूथ जो डेटा था उससे भी कहीं और आगे जा कर के हम अधिक से अधिक संख्या में बूथ जीत रहे हैं, क्योंकि हमने आकांक्षी बूथ जैसे बना लिए थे, तो आकांक्षी बूथ पे भी हमारी विजय प्राप्त हो रही है। ये दावे के साथ कहता हूं मैं, लेकिन 4 जून को ये स्पष्ट हो जाएगा।
सर, कांग्रेस कह रही कि ये सब बीजेपी को पहले से कैसे पता होता है, 400 पार का वो नारा दे रहे हैं कि 400 पार हो रही है, अब 80% वोट जीतने के बोल रहे हैं, तो चुनाव ही ना करवाएं, उनका ये कहना है।
देखिए, जिस प्रकार से ममता बनर्जी जी को ये पता होता है कि कांग्रेस की ये हैसियत है इस चुनाव में कि वो 40 सीट भी नहीं जीत पा रही है, बार बार ममता बनर्जी ने कह दिया कि कांग्रेस की ये स्थिति है, तो वो आकलन जो इस प्रकार से उन्होंने किया, उन्होंने भी ये आकलन किया कांग्रेस की दुर्दशा को देख करके ही कहा रहा ना, देश भर में जहाँ 400 से ज़्यादा उनके सांसद आते थे, आज वो 40 पे भी 40 से भी नीचे सिमटने वाले हैं। खुद ममता बनर्जी उनकी साथी हैं, वो कह रही हैं। तो हम इसीलिए कहते हैं, और हमने तो जो भी दावा किया है, 2014 का रिकॉर्ड देख लीजिए, 2019 का रिकॉर्ड देख लीजिए लोकसभा का, तो 2014 में हमें 200, हम कहते हैं पूर्ण बहुमत की सरकार, भगवान रूपी जनता ने हमें कितना आशीर्वाद दिया, 285 सांसद बनाए। 2019 में हमने कहा आपकी बार 300 पार, तो उन्होंने हमें 303 भाजपा को दी और एनडीए हमारा 360 के आसपास पहुंच गया। इसीलिए हम कह रहे हैं कि इस बार जो है धारा 370 जैसा और 370 से अधिक योजनाओं का जो लाभ मिल रहा है, उसी का जो दम है, उसका जो हमारे अंदर आत्मविश्वास है, हमने भगवान को, जनता को भगवान माना है और 370 से अधिक योजनाओं के द्वारा उनकी पूजा की है, अर्चना की है। भारत को आगे बढ़ाने के लिए हम जिस प्रकार से काम कर रहे हैं, आर्थिक गति दी है, आज भारत 5वां सबसे बड़ा आर्थिक शक्ति बन गया है, काम दुनिया की सबसे 5 खराब अर्थव्यवस्थाओं में थी। तो ये सारे संकल्प को, हमारे जो संकल्प को प्रगाढ़ करते हैं और ये भगवान रूपी जनता को मुझे ऐसा लगता है, उसी आधार पर हम कहते हैं कि इस बार हमारी जो वोट शेयर है, जो पिछली बार लगभग 60% था मध्य प्रदेश में, इस बार हमारा बढ़ेगा। मध्य प्रदेश में 2014 में 27 सीट थी, फिर हम 28 जीते 19 में, इस बार हम 29 की 29 सीट जीतेंगे और वोट शेयर भी मेरे हिसाब से 75% के आसपास होगा। जो टोटल वोट कास्ट हुए हैं उसमें हमने वोट शेयर का बोला था। अब मेरे कांग्रेसी मित्रों, आप लोग भी देखिएगा, 4 जून आ रहे वाला है, उस दिन 400 पार होगा और वोट शेयर भी हमारा जो हमने लक्ष्य रखा है 60% से अधिक का, वो बढ़ेगा और मेरा आकलन है 75% होगा।
मोहम्मद ताहिर खान, Prabhasakshi news, भोपाल।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।